Welcome everyone to this brand new video right here. और आज इस वीडियो में बनाने जा रहे हैं हम ये वीडियो इफेक्ट की कैसे आप टेक्स्ट के अंदर वीडियो डाल सकते हैं। सो, बहुत ही अमेजिंग इफेक्ट है ये, आप अपनी पर्सनल वेबसाइट्स के लिए यूज़ कर सकते हैं, portfolio वेबसाइट्स के लिए यूज़ कर सकते हैं या फिर क्लाइंट की वेबसाइट्स के लिए यूज़ कर सकते हैं। Now guys, before starting make sure you check out the free training, जिसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि कैसे आप अपना Web Development Career start कर सकते हैं इन जस्ट 90 डेज। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर जल्दी से रजिस्टर कर लीजिए। And without any further ado let's begin. तो मैं अपने कोड एडिटर में जाऊंगा जल्दी से, और यहाँ पे आप देखोगे कि मेरे पास एक index dot H T M L और एक style dot C S S दो फाइल्स यहाँ पे दिखाई दे रही है। मैं थोड़ा सा इसको जूम कर लेता हूँ ताकि आपको बेटर विजिबिलिटी हो। सबसे पहले मैं अपना बॉयलर प्लेट यहाँ पे ले लूँगा। यहाँ पे मैं हेडिंग देता हूँ वीडियो इन टेक्स्ट, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे मैं अपनी CSS फाइल को लिंक कर लूँगा। यहाँ पे करता हूँ मैं लिंक, और यहाँ हो जाएगा C S S style dot C S S, ठीक है। और यहाँ पे सबसे पहले मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं एक डिव बनाऊंगा जिसका नाम होगा वीडियो बॉक्स, ठीक है। वीडियो बॉक्स करके डिव बनाऊंगा। अब इसके अंदर सबसे पहले मैं वीडियो टैग लगाऊंगा, ठीक है। यहाँ पे एस आर सी हम नहीं लेंगे, यहाँ पे हम इसे कर देंगे ऑटो प्ले, ठीक है, लूप और म्यूटेड, ठीक है। हम चाहते हैं सब अपने आप प्ले हो जाए, उसके बाद जो वीडियो है वो चलती रहे, बंद ना हो एक बार प्ले होने के बाद, और वीडियो को हम यहाँ पे म्यूट करना चाहते हैं। अब नीचे आकर हम यहाँ पे सोर्स देने वाले हैं, ठीक है। और सोर्स के अंदर हम क्या करेंगे, एस आर सी दे देंगे, और एस आर सी के अंदर मेरे पास एक वीडियो है, video dot M P four यहाँ पे हम दे देंगे। इसको मैंने सेव किया और मैं गो लाइव करता हूँ, एक सेकेंड में ये हमें लाइव मिल जाएगा। तो ये वाली वीडियो जो है हम वो यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। तो ये हमने बैकग्राउंड में वीडियो यहाँ पर लगा दिया। चलो आगे बढ़ते हैं। वीडियो के बाद एक और हमें टेक्स्ट यहाँ पे डालना होगा। तो यहाँ पे मैं टेक्स्ट बॉक्स करके एक डिव बना लेता हूँ, ठीक है। और इसके अंदर मैं एक एच टू ले लूँगा जिसके अंदर वीडियो इन टेक्स्ट नाम से मैं ये दे देता हूँ, ठीक है। यहाँ आके मैं रिफ़्रेश करता हूँ तो आप देखोगे वीडियो इन टेक्स्ट जो है ये मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, बट अभी हमने कोई भी CSS नहीं लिखा है तो हमें वो रिजल्ट नहीं मिलेगा जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो, ठीक है। तो ये हमारा HTML हो गया, दैट्स इट. इतना ही हमें HTML लिखना है, इससे ज़्यादा हमें कोई भी चीज़ यहाँ पर नहीं लिखनी है। और अब हम बढ़ेंगे स्टाइल डॉट CSS की तरफ आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले गाइस क्या है, मुझे एक फॉन्ट चाहिए, ठीक है। तो फॉन्ट का यूआरएल मैंने कॉपी करके रखा हुआ है, मैं उसको यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। ये आप सर्च कर सकते हैं, गूगल से मैंने लिया है, जोसेफिन सैंस करके जो फॉन्ट है आप गूगल से ले सकते हैं। और सबसे पहले मैं क्या करूँगा, स्टार लगाकर यहाँ पर मार्जिन जो है इसकी वो कर लूँगा ज़ीरो, ठीक है। और बॉक्स साइजिंग जो है वो हो जाएगी यहाँ पे बॉर्डर बॉक्स, ठीक है। तो ये दो चीज़ें मैं यहाँ पर कर लूँगा। फिर यहाँ पे मैं लगाऊंगा वीडियो बॉक्स। तो सबसे पहले मैं वीडियो बॉक्स को टारगेट करूँगा, है ना। हमारा जो वीडियो बॉक्स है उसकी हाइट जो है वो दे दूंगा मैं हंड्रेड वी एच और विड्थ जो है that will be hundred percent, ठीक है। और पोजीशन जो है वो हो जाएगी रिलेटिव, ठीक है। और इसके बाद नेक्स्ट हम करेंगे वीडियो बॉक्स को टारगेट, वीडियो बॉक्स को टारगेट करेंगे और इसके अंदर हम वीडियो को टारगेट कर लेंगे। अभी मैं इतना आपको सेव करके दिखाता हूँ कि how does this look. आप देखेंगे कि कुछ इस तरीके से ये हमारा कंटेंट यहाँ पे दिख रहा है। मैं I think I have to refresh it. चलो नो वरीज, इट्स फाइन। हमें वीडियो को यहाँ पे विड्थ हाइट देनी पड़ेगी क्योंकि ये बड़ा छोटा यहाँ पे दिख रहा है। तो मैं इसकी विड्थ दे दूंगा हंड्रेड परसेंट और इसकी हाइट दे दूंगा मैं यहाँ पे हंड्रेड परसेंट, ठीक है। इसको मैंने किया सेव और मैं अपने कोड पे जाके देखता हूँ तो आप देखोगे कुछ इस तरीके से मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है। अब इसके अंदर हम एक और प्रॉपर्टी ऐड करेंगे, object fit, and that will be cover, ठीक है। इसको मैंने यहाँ पे किया, इसको आप देखोगे तो आप देख रहे हो कि पूरे जितनी भी मेरे, मे, मेरा एरिया है उस पर ये यहाँ पे कवर कर रहा है, ठीक है। तो ये हमारा सिर्फ वीडियो के लिए था। अब मैं क्या करूँगा कि मेरा जो टेक्स्ट है ना, वो टेक्स्ट की कुछ प्रॉपर्टीज़ मैं यहाँ पे लिखूंगा। तो आप देख रहे हो वीडियो इन टेक्स्ट जो है इसकी प्रॉपर्टीज़ के साथ आ, मुझे थोड़ा इसको इम्प्रूव करना होगा। तो सबसे पहले मैं डॉट टेक्स्ट बॉक्स के अंदर एच टू जो है उसको यहाँ पे टारगेट कर लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे होगा टेक्स्ट शेडो, ठीक है। टेक्स्ट शेडो मैं यहाँ पे लूँगा। Text shadow will be six pixel, eight pixel और उसके बाद ट्वेल्व पिक्सल, फिर आर जी बी ए, ठीक है। और ये होगा zero comma zero comma zero comma zero point six, ठीक है। तो ये हमारे टेक्स्ट बॉक्स का एच टू का हम यहाँ पे टेक्स्ट शेडो देंगे। आ, इसका जो फॉन्ट साइज होगा, ठीक है, वो हो जाएगा, font size will be thirteen rem, क्योंकि हम बहुत बड़ा सा एक फॉन्ट लेना चाहेंगे। और फॉन्ट फैमिली जो है that will be Josephine, एक सेकेंड, जो S E F I N space sans. I hope I am not writing it wrong, otherwise ये काम नहीं करेगा। Let me quickly check if the text is working. तो टेक्स्ट हमारा बिल्कुल काम कर रहा है, फॉन्ट हमारा अप्लाई हो चुका है, ठीक है। तो हमने हमारा बैकग्राउंड भी यहाँ पे सेट कर लिया और उसके बाद हमने हमारा टेक्स्ट भी यहाँ पर सेट कर लिया। तो इतना काम हमारा कंप्लीट हुआ। अब हमें क्या करना है कि इस टेक्स्ट को यहाँ पे प्लेस करना है सेंटर में, और जो इफेक्ट हम देना चाह रहे हैं वो इफेक्ट हमें यहाँ पर देना है, ठीक है। तो अब हम जल्दी से वो काम करना शुरू करेंगे। तो मैं यहाँ पे नीचे आऊँगा और सबसे पहले वीडियो बॉक्स के अंदर डॉट टेक्स्ट बॉक्स को मैं टारगेट करूँगा, ठीक है। वीडियो बॉक्स के अंदर टेक्स्ट बॉक्स को टारगेट करूँगा। पोजीशन जो होगा दैट विल बी एब्सोल्यूट, और इसके बाद मिक्स ब्लेंड मोड मैं दूंगा तो ये हो जाएगा स्क्रीन। अब इससे देखो आप क्या इफेक्ट मुझे यहाँ पे मिलता है। आई थिंक मैंने इसको सेव किया है। अच्छा एक सेकेंड, इसके लिए मुझे सबसे पहले लेफ्ट से ज़ीरो करना होगा, है ना, और टॉप से ज़ीरो करना होगा ताकि मेरी पोजीशनिंग जो है वो काम करने लगे। वंस आई डू दैट, और आप देखोगे कि ये कुछ इस तरीके से यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब आप देखोगे कि ये जो हमारा टेक्स्ट है वो यहाँ पे गायब हो गया है, but no worries, will gonna fix that, ठीक है। अब हम इसकी विड्थ जो है that will I will gonna take it hundred percent, height जो है वो हम ले लेंगे दैट विल बी हंड्रेड परसेंट, ठीक है। और इसकी जो डिस्प्ले जो है वो हम कर देंगे ग्रिड, ठीक है। प्लेस आइटम हम यहाँ पे आ, कर देंगे सेंटर, ठीक है। तो ये सारा जो हम काम कर रहे हैं वो सेंटर करने के लिए हम कर रहे हैं, ठीक है। वो हम कंटेंट को सेंटर करने के लिए कर रहे हैं। अगर मैं यहाँ के देखता हूँ स्टिल वो मिसिंग है, बट नो वरीज, वो क्यों मिसिंग है उसके लिए हमें यहाँ पे कोई चीज़ करनी पड़ेगी। सबसे पहले बैकग्राउंड जो कलर है वो हमें देना होगा वाइट, ठीक है, और कलर जो हमें देना होगा that will be black. The moment I do this and boom, this is working, ठीक है। तो ये हमारा सिंपल सा इफेक्ट था, ठीक है। और मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो प्रॉपर्टीज़ हमने लगाई हुई है ये सारा उसको सेंटर करने के लिए है। बैकग्राउंड कलर और कलर जो है ये हम हमारा जो इफ़ेक्ट है उसको, और ये जो मिक्स ब्लेंड है ये हमारे इफेक्ट को अप्लाई करने के लिए। तो दोनों चीज़ें मैं डिफ्रेंशिएट यहाँ पे करना चाहता था। तो guys this is something you can do, और आप इसको अपनी uh, कोई भी website में यूज़ कर सकते हैं, कोई भी चीज़ों में यूज़ कर सकते हैं। It looks amazing. So guys that's it for this video. अगर आपको कोई भी डाउट, कोई भी क्वेश्चन हो, make sure you ask that in the comment section. और अगर आपने अभी तक फ्री ट्रेनिंग ज्वाइन नहीं की है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Click on that link and uh, join the training, and I will going to see you guys in next video. Have a great day. Bye bye.